हांजी क्या हाल हैं आपके मैं सुम्मित कुमार एक बाफ इससा आपको सागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे और जैसे जैसे एंडिय का क्रेज बढ़ रहा है बच्चों के अंदर जिग्या सा बढ़ रहे कि हमें भी देश की सेवा करनी है वैसे वैसे बच्चा देखो यह वाले बच्चे हैं इनको थोड़े से बेसिक समझने होंगे फिर जो मैं बाते बता रहा हूं वह आपको समझने होगी मैं आपको गरिंटी दे रहा हूं यह वीडियो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगी और बहुत सारे मिट्स भी आपको थोड़ेगी जो यह इसके अंतरगत में तीन पॉर्शन में सेक्शन को डिवाइड कर सकता हूं इंगलिश साइंस एंड जीक के साइंस का मतलब है फिजिक्स केमिस्ट्री बाइलजी जीके का मतलब है हिस्ट्री जोग्रफी पॉलिटी करन्ट अफेस एकोनोमिक्स ठीक है और इंगलिश में दो पॉर्शन आते हैं ग्रामर एंड वोकेबलरी तो यह अगर वैसे अप सब्जेक्ट वाइज ऐसे आप बाइलोजी के सब्जेक्ट मांगोगे हिस्ट्री के मानों मानों होगे तो कुल मिलाकर ऐसे अपने 11 सब्जेक्ट हो जाते है अगर आप ऐसे ही सब देख सकते हो तो मतल इलेवन्थ एंड ट्वल्थ क्लास के आती है जो मैथेमेटिक्स आती है पेपर में वह कुर्लास 11 और त्वेल्थ कि आते मैं अभी आपको दिखांगा उसमें चीज़ों समझाने कोशिश करूँगा इंगलिष होती है वह जर्णनल होती है मतलब इंगलिष में ऐसे कोई वह आती है जो साइंस आती है इसमें साइंस आती है फिर इस कमिश्टी बाइल जी लगबग 60% आती है 910 बेस्ट और बाकी आती है 1112 बेस्ट जो जीएस की क्लास का कोई वो सिस्टम नहीं होता है वैसे तो लेकिन फिर भी आप यह मान सकते हो कि जो जीके है सबसे पहले आपको यह बाते जाने जुरूरी है अब कि सर हम 910 से प्रेपरेशन कैसे कर सकते हैं एक पहले स्लेबस दिखा जेता हूं आपको यह एंडिय की नोटिफिकेशन है अगर इसके हम पेज नंबर 22 पर चले जाएं पेज नंबर 22 पर चले जाएं तो देखो यह स्लेबस आ जाता है कि काट देभाई यह लोग और उपर ही आ जाता है स्लेबस सोरी 22 से पहले आ जाता है देखो तो यह इग्जामेशन की स्कीम है सब कुस्न रटीफिकेशन वैसे दिया होता है मैंतमेटिक्स पहले मैंथेमेतिक्स mathematics algebra algebra में बहुत सारे topics फिर matrix and determinant फिर trigonometry फिर 2D 3D फिर calculus फिर calculus के और portion vector algebra stats probability यह math का syllabus है अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपकी 1112 की anxiety ही exactly उसका syllabus होता है वहीं पर आज़ो देखो English English मैंने बता है simple basic understanding मांगता है आपकी reading check होती है grammar check होती है जीके की बात कर ले तो जी फिसका syllabus अगर आप इस topic को पढ़ोगा आपने बहुत सारे topic 910 में पढ़े होगे तो सेम chemistry पढ़ोगे तो 910 बहुत सारे topic पढ़े होंगे same goes for journal science और 910 बहुत topic पढ़े होंगे then history इसका थोड़ा सा जो syllabus अच्छे तरीके से दिया नहीं हुआ हिस्ट्री का ठीक है जोग्रफी आपने चीजा 910 11 12 चारों किताब देखने को मिलेगी तो यह सबसे पहले बात तो यह syllabus है अब सर preparation कैसे कर सकते हैं अब उस पर थोड़ा सा ज्यान दे दो हमें देखो जी ज्यान ले लो पहले आप आप जो बच्चा 9 और 10 में है उसको ज्यादा भावुक होने की हर एक सब्जेक्ट से मेरा मतलब है mathematics जीके एंड साइंस बहुत अच्छी तरीके से पढ़ने बहुत बच्चा बोलेगा सर मैं mathematics क्यों पढ़ू जब 11 12 क्या नहीं है 11 12 की मैटमे mathematics इजी तब लगेगी जब आपको 9 10 का बेस बहुत ज्यादा स्ट्रोंग होगा तो सबसे पहली चीज आपको क्या करनी है मैट में कुछ और नहीं करना 11 12 पर फोकस नहीं करना जब 9 और 10 पास करने के बाद ही 11 की उठानी है mathematics की कुछ नहीं करना इस बेस को स्ट्रोंग कर लो 9th and 10th की NCRT प्लस में एक level उपल RD शर्मा तक ठीक है यह आप अच्छा कर लो आप बेस बना लो बस अपना ठीक है कि आपका math का बेस अच्छा हो that's it 11 की किताबे आपको नहीं देखनी है ज्यादा भवुक होनी की ज़रूत नहीं किलियर है अब next आ जाओ next है कि जी के में क्य करो कुछ नहीं जो आपकी 9th और 10th की NCRT है आपको उसको अच्छे से पढ़ना है हर एक सब्जेक्ट की NCRT 9th और 10th की NCRT को आपको बहुत जादा अच्छे तरीके से पढ़ना है प्लस में जी के वैसे इंट्रेस्टिंग होती है तो आप जी के की वीडियो भी देख सकते ह प्राइम उसके बाद बागी चीज़े करो साइंस साइंस में 9th और 10th की NCRT रट जाने चाहिए बिलीव करो गर 9th और 10th की NCRT आपकी बहुत अच्छी है साइंस में तो आपके 60 से 65% मार्क्स कहीं नहीं गए साइंस के पेपर में मतलब गैनेंटी है मेरी सबात की तो जो आपके पास है ना पहले उन चीजों को यूज करो बहुत ज्यादा मतलब उतावले होने की जरूत नहीं है छोड़े-छोड़े स्टैप लेना स्टाट करो तो इस पूरी वीडियो का समराइज मैं कैसे कर सकता कि जो 910 का बच्चा है सबसे पहले 910 के स्लेबस से फोकस करें बेवज़े एंडी के स्लेबस पर मतलब उस तरी किसे ना देखें मतलब पहले जो है उस पर फोकस करो वह आपकी हेल्प करेगा 101 परसेंट है यह हो गया रिटन वाला पोर्शन अब बात आते हैं जी सबी के लि कि अगर हो पाए तो करेंट अफेस करेंट अफेस कैसे खुद नहीं पढ़ पाओ अभी मेरी क्लास चलती है डेली करेंट अफेस अनकेडमी करेंट अफेस यूट्यूब चैनल पे वह सुबह जा के रोज देख लो आपको आइडिया लगेगा कि चीजे है क्या उसमें से 20-30 पर सेंट इसमझ में आएगा विए आपको लेकिन देर देर आइडिया करो आपको न्यूशेफ पर पढ़ने के अदर डालने इस से अपकी रीडिंग स्किल्स इंपरूव होगी इस से अपकी कम्निकेशन इंप्रूव होगी से इंप्रूव करने हैं जिसमें आपको इंगलि कि इसके लावा बाकी लोग कुछ भी बोलते हैं मुझे लगता है कि रेलिवेंट है जो मैं बाते बताई अपनी कोर रिसर्च इतना एक्सपीजेंस इतने सारे सेलेक्शन देने के बाद आपको बता रहा हूं इस चीज़ को फोलो करो सिंपल है चीज़े कॉंपलिकेट मत बना सच में सिंपल है ठीक है तो मैं उमीद करता हूं कि मेरी इस वीडियो से आपके एक स्ट्रेटेजी बनी होगी इसी तरीके से आप धीरे धीरे दीरे चीजों को शुरू करो 11 तक आते आते एक स्ट्रूंग बेस बन चुका होगा उसके बाद आपको मस्त पोलिश करेंगे और बस इतना ही मिलते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना आपके सपोर्ट की हमेशा नीड रहती है और लड़ी बहुत सपोर्ट करते आप लोग उसके लिए थैंक यू सो मच बाक्की जैहिंत जैवारत